हम लोग shrimad bhagavad gita के दसवें अध्याय के बत्तीसवें श्लोक को देख रहे हैं और इसमें भगवान की विभूतियों का वर्णन आगे कर रहे हैं। मेरे पीछे बोलिए, सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन
सर्गाणाम् आदिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन।
अध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
अध्यात्मविद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन
सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन।
अध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
अध्यात्मविद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन
सर्गाणाम् आदिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन।
अध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
अध्यात्मविद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
बोलिए,
सर्गाणाम् आदिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन।
सर्गाणामादिरन्तश्च मध्यं चैवाहमर्जुन
अध्यात्मविद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्।
अध्यात्म विद्या विद्यानां वादः प्रवदतामहम्। हे अर्जुन, मैं समस्त सृष्टियों का आदि, मध्य और अंत हूँ। मैं समस्त विद्याओं में अध्यात्म विद्या हूँ और तर्क शास्त्रियों में मैं निर्णायक सत्य हूँ। अर्जुन, हे अर्जुन, अहम एवं मैं ही सर्गाणाम आकाश आदि सृष्ट वस्तुओं की आदि अंतः मध्यम च उत्पत्ति, लय और स्थिति हाँ, हूँ कहना चाहिए। देखिए, एक बात यहाँ पे आ जाएगी। भगवान ने इससे पहले बोला था कि भूतानाम अंत एव च, सभी जीवों का मैं आदि हूँ, मध्य हूँ, स्थिति हूँ और अंत हूँ। तो अब यहाँ अलग बात क्यों बोला, फिर वही बात क्यों बोल रहे हैं? तो उसको दो तरह से समझाया गया है। श्रीला श्रीधर स्वामी कहते हैं कि इसका अर्थ यह है कि एक मिनट रुकिए, रुक जाओ भाई, एक मिनट काम करते हैं, बस अब ठीक है, गुड। हाँ, तो श्रीधर स्वामी कहते हैं कि देखिए, भगवान ने जब पहले कहा कि भूतों का आदि अंत और मैं हूँ, मध्य मैं हूँ, वहां पे भगवान के कर्तापन की विभूति को वर्णन किया गया है कि जीवों की सृष्टि करने वाला मैं हूँ, उनका पालन करने वाला मैं हूँ और उनका अंत करने वाला मैं हूँ। तो भगवान के कर्तृत्व को, ये अद्भुत जो भगवान का कर्तृत्व है, अकेले ही सबकी सृष्टि कर रहे हैं, पालन कर रहे हैं, संहार कर रहे हैं, ये उनकी विभूति है, उनकी शक्ति। क्लियर? अब जो भगवान ने सृष्टि कर दी है और जो उनकी जिस समय पालन हो रहा है और जो उनका संहार हो रहा है, ये जो स्टेट्स हैं यह भी उनकी विभूति है। जैसे कोई अच्छा भोजन बनाए तो विभूति है, और अच्छे भोजन को कुछ लंबे समय तक रख दे <laughs> फ्रिज में तो वह भी विभूति है, और उसको खा जाए और हजम कर ले तो वह भी विभूति है। तो ये क्रिया की विभूति होगी कि नहीं? कि करने की क्षमता है, बनाने की क्षमता है, उसको बहुत समय तक प्रिजर्व करने की क्षमता है और खा जाने की क्षमता है। क्या खाने की विभूति हम लोग को चाहिए कि नहीं? खा लिया लेकिन हजम नहीं कर पाते, दिक्कत हो जाएगी कि नहीं? लेकिन वो वस्तु बहुत उत्कृष्ट सृष्टि हुई है तो वो वस्तु भी तो एक विभूति हुई। और अगर देखे कि बीच में वो कुछ समय तक रह रही है तो करे तो खराब नहीं होता, जैसे कि हम सब्जी वाला बोला करता था, बोला करते हैं कि ये केले तो चार चार पाँच दिन तक खराब नहीं होंगे, फ्रिज के बाहर रखेंगे तब भी, या समथिंग लाइक दैट। तो यह भी एक विभूति है। और उसका संहार हो जा रहा है तो वह भी विभूति, मतलब संहार, जो संहार की स्टेट है वह विभूति है। एक तरह से बताया गया। दूसरी तरह से गीता भूषण में समझाया गया कि देखिए भगवान ने कहा कि जीवों की, भूत का जीव ले लेंगे तो जीव को, जीवों की सृष्टि स्थिति पालन का मैं करता हूँ, और यहाँ पे जो वस्तुएं हैं, सर का मतलब हो गया जिन जो भौतिक वस्तुएं उनकी सृष्टि हो रही है, तो उनका सृष्टि करने वाला, पालन करने वाला, संहार करने वाला भी मैं हूँ। तो दो तरह से आप इसको अलग अलग समझते हैं, इसलिए पुनरुक्ति का दोष नहीं होगा। बार बार वही बात क्यों कहेंगे भगवान, ठीक है। विद्या नाम समस्त विद्याओं में अध्यात्म विद्या अहम, समस्त विद्याओं में आत्मज्ञान मैं हूँ, हूँ मैं, उसके हूँ या मैं हूँ। अहम प्रवदताम वादः, मैं वक्ता के वाद, जल्प और वितंडा, इन तीन प्रकार की कथाओं में तत्व निर्णय करने वाला वाद हूँ। इनकी व्याख्या भी होगी कि वाद क्या होता है, जल्प क्या होता है, वितंड क्या होता है। लोग तर्क कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, लेकिन कुछ निर्णय पे निकल के, अगर कहीं निर्णय निकल के आता है कि हाँ यह कंक्लूजन है, तो ये भगवान की विभूति है। कोई है देख लीजिए। अब एक रुचिकर बात है, आप लोगों ने भी कभी देखा होगा कि कहीं किसी से बात हो रही है, बात हो रही है, बात हो रही है, लेकिन उसका टेक अवे क्या निकला? <laughs> अच्छा, आप लोग पहले ही बोलते कुछ नहीं, <laughs> तो अब अगर कुछ नहीं निकला तो आप कितने खिन्न महसूस करते हैं, नहीं क्या यार, तो कुछ बात, कुछ मतलब ही नहीं निकला बात करना, कि बस बोले जा रहे हो, बोले जा रहे हो, क्या कहना क्या चाहते हो ये बताओ, एक सौ बात की एक बात बताओ। तो अब आप समझ लीजिए, बहुत बड़ा मैं आपको टूल दे रहा हूँ, बहुत अच्छी बात माता जी ने बताई थी, उर्मिला माता जी क्लास दे रही थी, ब्रिलियंट क्लास। उन्होंने कहा कि देखिए, जब भी हमारी चर्चा होती है भगवान के संबंध में और कुछ कंक्लूजन ड्रॉ होता है कि भाई यह करना है, तब वह भगवान का प्रतिनिधित्व करती है। अगर आप देखें प्रभुपाद जी के प्रवचनों को, प्रभुपाद जी की पुस्तकों को, तो प्रभुपाद केवल आर्ग्यूमेंट नहीं कर रहे हैं, वो एक कंक्लूजन ड्रॉ करना चाहते हैं। क्या आप सब लोगों ने देखा इस प्रकार से? और एक रुचिकर बात है कि यदि आप चाहते हैं कि प्रवचन लोगों को अच्छा लगे, उनको समझ में आए, तो वाद पे पहुंचना है, विवाद नहीं करना है। मैं समझा पा रहा हूं इस बात को। लोगों को एक प्रॉपर कंक्लूजन, और कंक्लूजन क्या है? कंक्लूजन बड़े सिंपल है। मैं जीवात्मा हूं, भगवान का अंश हूं, भगवान मेरे नित्य स्वामी हैं, वो मेरे त्राता हैं। कृष्ण जीवेर प्रभु त्राता जीवा होइल ज्ञान। कृष्ण मेरे प्रभु हैं, वो त्राता है और वह उनकी भक्ति करना हमारा कर्तव्य है। ये ही बात बार बार घुमा फिरा के, मतलब कोई भी बात कर रहे हैं, घुमा फिरा के बात इसी बात पे आनी चाहिए कि कृष्ण हमारे स्वामी हैं, हमें उनकी भक्ति करनी चाहिए और उसके, उसको करके हम सुखी हो जाएंगे। क्या यह भी आप हम लोग के प्रवचनों में, हम लोग का मतलब हम लोग रोज डिस्कशन करते हैं उसमें देखते हैं आप ये प्रैक्टिकली एवरी डे ये बात आती है, Krishna is supreme personality of God, भगवान श्री कृष्ण भगवान हैं, हम उनके सेवक हैं, हमें भक्ति करनी चाहिए, भक्ति प्राप्त करने के लिए भक्ति करनी चाहिए। ये नहीं कि जिसको जमन में आए ऐसे कर लो बस, नहीं, that will not satisfy. क्यों? क्योंकि वह भगवान की अभिव्यक्ति नहीं है। जहां भगवान अभिव्यक्त होंगे तो वहां व्यक्ति को सुख मिलेगा। क्लियर? तो हम ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि बहुत सारे आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन उद्देश्य यही होना चाहिए कि हम एक कंक्लूजन पे आए। वो कंक्लूजन क्या है? वो भगवान की विभूति है। ये इंटरेस्टिंग है कि अगर कोई बातचीत करके कंक्लूजन पे आ रहा है तो ये भगवान की विभूति है। समझ में आया आपको? साधन साध्य का निर्णय चलता है कि भाई किसकी पूजा करनी चाहिए, ये वो झगड़ा हो रहा है, लेकिन कौन सा साधन स्वीकार करना चाहिए, ठीक है, लेकिन समझ नहीं आया कि कौन सा साधन स्वीकार करना चाहिए तो फिर असंतुष्टि रहेगी कि नहीं रहेगी? जीवन का लक्ष्य क्या है और उसकी प्राप्ति कैसे करनी चाहिए, उस पर झगड़ा ही होता रहे तो व्यक्ति सुनने वाले सब असंतुष्ट हो जाएंगे। अच्छा, ये आपस में गुरुजी लोग, गुरुजी मतलब जो सो कॉल्ड टीचर है, वो झगड़ा कर रहे हैं, हमारे लिए क्या है? हम तो झगड़ा करने के सामर्थ्य से युक्त है नहीं, हमें हम करें क्या? आप मेरी बातें समझ ही रहे होंगे, तो बातें हैं। सर्गाणाम आदिरंतश्च, जिनका सर्ग किया जाता है, जिनकी सृष्टि की जाती है, जैसे कि आकाश आदि तत्व, उनके आदि यानी कि सृष्टि, अंत यानी कि संहार, और मध्य अर्थात उनकी स्थिति भी मैं ही हूं अर्जुन। और इसको आप दूसरे स्कंद में सुन चुके हैं सृष्टि तत्व में कि जो भी प्रधान है उसमें सृष्टि नहीं होती, प्रधान में तीनों गुण साम्य अवस्था में रहते हैं और भगवान महाविष्णु अपने दृष्टिपात करते हैं। अच्छा ठीक है, हमारे दृष्टिपात से किसी को फर्क नहीं पड़ता, लेकिन भगवान दृष्टिपात से प्रधान को एजिटेट कर देते हैं, फिर महतत्व, उसके बाद सृष्टि होती है। अब आप एक चीज बताइए, ये जो सृष्टि तत्व हमने सुना, ये वाद है कि विवाद है? <laughs> वाद है। और जो साइंटिस्ट थ्योरी दे रहे हैं वो बिग बैंग थ्योरी, ये थ्योरी, वो तुमने थ्योरी गलत बताई है, ये ऐसे हुआ वैसे हुआ, और वैसा हुआ ही नहीं सृष्टि। अब आप समझ गए, हम चंद्रमा पे गए कि नहीं गए, कि क्या गए, वो चंद्रमा पे जीवन है कि नहीं, इस तरह की बहुत सारे तर्क चलते रहते हैं। यह भगवान है नहीं है, ऐसी बातें चलती रहती है, लेकिन कोई कंक्लूजन ड्रॉ नहीं कर पाता है। तो ऐसी विवादों में व्यक्ति को नहीं पढ़ना चाहिए जिसमें भगवान की बात ना समझ में आए। अध्यात्म विद्या विद्या नाम, अध्यात्म विद्या विद्या नाम, जितनी भी विद्याएं व्यक्ति पढ़ रहा है उनको आप दो विभागों में कर सकते हैं, पर और अपर। तो अपर का मतलब क्या हो गया भाई? अपरा शक्ति का क्या मतलब होता है? भौतिक शक्ति। अपरा भौतिक शक्ति, तो अपर विद्या क्या हो गई? भौतिक विद्या। और उसकी भी आवश्यकता है, जैसे देखिए ज्योतिष है और आयुर्वेद है, तो ये सब का संबंध किससे है? आत्मा से है कि देह से है? देह से है। वो देह मतलब ये होगा, ये भौतिक अच्छा हो जाएगा। अब ये तो कोई ज्योतिष के द्वारा कोई भक्ति में तो आ नहीं सकता व्यक्ति, ना ही आयुर्वेद के द्वारा आ सकता है, तो क्या इनकी जरूरत नहीं है? इनकी जरूरत है। वास्तुशास्त्र, यस, ये सब वेद से आ रहा है। धनुर्विद्या, आत्मा को तो बाण काट ही नहीं सकता <laughs> तो आत्मा ना तो किसी को मार रही है न मर रही, तो धनुर्वेद तो आत्मा के लिए नहीं है। ये वर्ण मतलब जो भी चीज भौतिक तत्वों के संबंध में है उसे उस विद्या को अपर विद्या कहेंगे। क्लियर? और जो विद्या आत्मा के संबंध में है उसको पर विद्या कहेंगे। तो इसीलिए कह रहे हैं अध्यात्म विद्या विद्या नाम, अर्थात अगर व्यक्ति आत्मा की विद्या को स्वीकार करा ही नहीं तो उसकी विद्या कंप्लीट हो ही नहीं। मैं फिर रिपीट करूंगा कि देखिए, ये नहीं कहा जा रहा कि कोई विद्या नहीं ग्रहण करे, लेकिन जब तक व्यक्ति आध्यात्मिक के बारे में नहीं सीख रहा है वह व्यक्ति अनपढ़ ही रह जाता है। पराभवस्तावद बोध जातः यावन न जिज्ञासतमात्म तत्वम, व्यक्ति को हार ही प्राप्त होती है जब तक वह आत्म जिज्ञासा न करे। सब कुछ समझ गया है, बस यह नहीं समझा कि वह है कौन। Then can he be happy? नहीं। और वादा प्रवदताम, हम जो प्रवदताम हैं, जो अब तर्क शास्त्री हैं, तर्क कर रहे हैं बहुत सारे, उनमें अगर वह तर्क कर करके किसी कंक्लूजन पे आते हैं तब वह वाद है और वह भगवान की विभूति है। आप लोगों को बहुत मजा, मतलब बहुत अच्छा लगेगा जब इस पर आप सुनेंगे कि किस प्रकार के तर्क होते हैं, उस पर पढ़ने के समझने का प्रयास कीजिए। लेकिन मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, भगवान करे आप सब लोग भगवान के बारे में बताएं सबको, उद्देश्यवाद ही होना चाहिए। सामने वाले को हराना यह उद्देश्य नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऐसे डिस्कशन में भगवान उपस्थित नहीं है। जब हम केवल सामने वाले को हराना चाहते हैं ना, हमारे हृदय में इच्छा होनी चाहिए कि यह व्यक्ति भगवान की बात को समझे। पहले तो हमें समझ में आना चाहिए, और दूसरी बात यह कि सामने वाला भगवान की बात को समझे, ये उद्देश्य लेना चाहिए। Is that clear? I want the devotees to have it very clear. आपका उद्देश्य ये होना चाहिए कि जो श्लोक है इसको ही ठीक ठीक समझाए तो व्यक्ति को संतुष्टि होगी, क्योंकि भगवान वहां उपस्थित होंगे। जैसे महाराज बताते हैं कि परम पूज्य राधा गोविंद महाराज कह रहे हैं कि बहुत जगह गीता पे प्रवचन होता है, गीता सत्संग, लेकिन गीता की एक बात भी नहीं करते, वो गीता का एक श्लोक भी नहीं पढ़ाते। नाम रख देंगे गीता, गीता सत्संग, गीता प्रवचन, गीता गीता, लेकिन गीता की एक बात भी नहीं बोलते, एक श्लोक भी नहीं बोलते। या जैसे हम लोग चर्चा कर चुके हैं कि कुछ लोगों का ऐसा मत है कि ये bhagavad gita शिव बाबा ने बोली है। अब इसके लिए तर्क तो आप सुन ही चुके हैं, रुद्राणाम शंकरश्चास्मि, कि रुद्रों में मैं शंकर हूं। तो भगवान यह तो नहीं कह रहे हैं कि शंकर मेरे अंदर रखे बोल रहा है, it does not say that. तो ये इस प्रकार का तर्क ये वाद नहीं डाल रहा, ये गलत बात बोल रहा है, ठीक है ना। ये चीज है। गीता भूषण टीका, महतत्व सृष्ट वस्तुओं में मैं आदि मध्य और अंत हूं। आप जानते हैं कि प्रधान की सृष्टि होती है, जानबूझ के गलत बोल रहा हूं, हाँ के ध्यान से सुन रहे हैं आप लोग। प्रधान की सृष्टि नहीं होती है, प्रधान हमेशा रहता है और उसमें गुणों की साम्यता रहती है। महतत्व की सृष्टि फिल इन द ब्लैंक्स होती है। अरे हम लोग तो सीख गए हो, वेरी गुड। महतत्व की सृष्टि होती है, वो सृष्टि कैसी होती है? भगवान के दृष्टिपात से। जब देखिए एक ही बात को खूब सुनते हैं तब जाके याद होता है। दो का पहाड़ा क्या इतनी जल्दी याद हो गया था? जब दो का पहाड़ा इतनी जल्दी याद नहीं हुआ तो आपको ये पहाड़ जैसा सृष्टि तत्व इतनी जल्दी याद हो जाएगा? खूब खूब पहाड़े पढ़ने होंगे। अच्छा, प्रधान, प्रधान से, प्रधान से आए महतत्व, महतत्व से, से आया उस, ये अहंकार, तामसिक अहंकार, सात्विक, ऐसे करके सुनेंगे तो याद रहेगा। तो महतत्व की सृष्टि होती है, इसलिए कह रहे हैं महतत्व आदि सृष्ट वस्तुओं में, सर्गाणाम में मैं आदि मध्य और अंत हूं। उनकी सृष्टि, स्थिति और प्रलय को मेरी विभूति समझना चाहिए। श्लोक 20 में भगवान कृष्ण ने कहा था, अहम आदिश्च मध्यम च भूतानाम अंत एव च। वहां उस श्लोक में भगवान की विभूतियों का संबंध जीवों के शरीरों की सृष्टि, स्थिति और प्रलय से था, जो उनके चैतन्य अंश हैं। तो ये उनकी अंडरस्टैंडिंग बता रहे हैं इस प्रकार से कि हम लोग के जो शरीरों की सृष्टि हो रही है, जीवात्मा की सृष्टि होती नहीं है, तो उनके विभिन्न शरीरों को उनके कर्मानुसार देना यह भी भगवान की विभूति है। और यहाँ कह रहे हैं कि भाई शरीर जिन तत्वों से बने हैं उन तत्वों की सृष्टि भी भगवान की विभूति है। थोड़ा सा अंतर आप देख लीजिए, ठीक है। इसलिए यहाँ पुनरुक्ति का दोष नहीं है। पुनरुक्ति मतलब एक ही बात को बार बार कहना।
क्योंकि यहाँ भौतिक तत्वों के संबंध में यह कहा गया है। नोट, ये श्रीधर स्वामी जी का नोट है, बाकी टीका उनकी सेम थी। हे अर्जुन, जिनकी सृष्टि हो वे सर्ग हैं। आकाश आदि तत्व उनका आदि अंत और मध्य मैं ही हूँ। अहम आदिश्च मध्यम च, इस श्लोक में तो सृष्टि आदि का कर्तापन रूप अपना परम ऐश्वर्य कहा गया था, किंतु यहाँ उत्पत्ति स्थिति और प्रलयों को अपनी विभूति के रूप में ध्येय अर्थात चिंतनीय बताते हैं, यह भेद है। समझ में आया? भगवान ने पहले अपनी इस शक्ति का वर्णन किया कि कैसे वे सभी वस्तुओं की, अगर आप समझते हैं भूतानाम मतलब हर भौतिक वस्तु, तो वहां पे अगर ऐसा इस प्रकार से समझा जाएगा तो भगवान ने कहा देखो मैं कितना शक्तिशाली हूं कि सृष्टि करता हूं। तो ये सृष्टि की शक्ति कह लीजिए, पालन करने की शक्ति है और संहार करने की शक्ति उस विभूति को भगवान ने कहा। और दूसरा अंडरस्टैंडिंग ये है कि यहाँ पे जो अंडरस्टैंडिंग है वो है कि सृष्टि हो गई तो ये विचित्र सृष्टि है। आपको नहीं लगा विचित्र है? है विचित्र। भोजन कैसे डाइजेस्ट हो जाता है, ये विचित्र नहीं लगता आपको? हर रस एक शरीर को देखेंगे तो कितना कितना विचित्रता है। आंख आज तक डिजाइन नहीं कर पाए, डिजाइन इन चाइना ऐसा हुआ है कि आंख भी बनाने लग गए, नहीं बना पाए आज तक। आंख सबकी है लेकिन आंख बनाए नहीं कोई इंसान। तो ये है ना विचित्रता। तो ये ये भी भगवान की विभूति है, यानी सृष्टि और इसका पालन हो रहा है, ये जो पालन हो रहा है, ये पालन होना भी विभूति है, और उसके बाद संहार जो होता है वह भी विभूति है। ठीक है, ये बात एक कर्तापन की विभूति है, एक क्रिया की विभूति है। अगर ऐसा समझ लें तो क्रिया अपने आप में भगवान की विभूति और भगवान ऐसा कर रहे हैं यह भी विभूति है। ये आपको समझ में नहीं आ रहा, ये भी एक विभूति है। <laughs> नहीं समझ में आ रहा है भाई। भगवान पहले कह रहे देखो मैं, अच्छा सुनिए, माता जी लोग समझ पाएंगे। कभी आप लोगों को अप्रिसिएशन मिला इस तरह से, बहुत अच्छा खाना बनाया, तो बहुत अच्छा खाना बनाना यह एक विभूति है, और बहुत अच्छा खाना बना, वो खाना भी तो गुण है, सुंदर खाना बना तब ना विभूति हुई, वह भी तो एक विभूति हुई। द कर्ता जो कर्तापन है वह भी एक विभूति है, कर पा रहे हैं, और जो कार्य हुआ वह भी एक विभूति है। ओहो, हमारे कोई वक्त समझ नहीं पा रहे हैं इसको। Was it too tough? <laughs> अब थोड़ा सा पढ़ लीजिएगा उसको तो आप समझ पाएंगे। देखिए क्या है, bhagwad gita या भागवतम की बातें ना सूक्ष्म हैं, बहुत सूक्ष्म है, तो वो चीज़ आपको थोड़ा सा विचार करेंगे तो अच्छा ये कह रहे हैं, हम प्रयास कर रहे हैं समझाने का, लेकिन थोड़ा सा आप लोग विचार करेंगे तो समझ में आ जाएगा। इन इन मीन्स समझ आ गया, अच्छा ठीक है, ओके। अब विद्या के बारे में बोल रहे हैं। अंगानि वेदाश्चत्वारो मीमांसा न्याय विस्तरः धर्मशास्त्रम पुराणम च विद्या ही एतास चतुर्दशा। तो ये विद्या के बारे में बता रहे कौन सी विद्या है। अपने छह अंगों के साथ चार वेद, मीमांसा, न्याय, धर्मशास्त्र और पुराण, यह चौदह प्रकार की विद्या कहे जाते हैं। विष्णु पुराण तीन छः अट्ठाईस।
नोट दिया गया, शिक्षा यानी उच्चारण, छंदस, व्याकरण, निरुक्त, ज्योतिष और कल्प, यह छह वेद के अंग हैं। तो छह अंग के संग चार वेद हो गए, यानी कि साम, यजुर, अथर्व और ऋग। तो इसमें छह छह भाग कर दीजिए और बाकी और सब बताइए, सारी विद्या है। इन सभी विद्याओं में मैं वह विद्या हूं जो आत्मा से संबंधित है, अर्थात वेदांत की चतुर्लक्षणी विद्या जो परमात्मा और उनके परिकरों का निरूपण करती है। वेदांत के पांच विषय हैं, भगवान यानी ईश्वर, जीव, प्रकृति, काल और कर्म। तो ये जो इन सब का संबंध बताने वाली विद्या है वह अध्यात्म विद्या है। और यही टॉपिक bhagavad gita के भी है। वाद करने वालों में मैं वाद हूं। वाद, जल्प और वितंड ये तीन प्रकार के प्रसिद्ध तर्क हैं। प्रतिद्वंदी पर विजय प्राप्त करने के उद्देश्य से किए जाने वाले विचार को वितंडा तथा जल्प कहा जाता है। लेकिन इन दोनों में भेद क्या है जरा देखिएगा। जल्प और वितंडा के उद्देश्य में एक होने पर भी उनकी प्रकृति में बड़ा अंतर है। उद्देश्य क्या है दोनों का? प्रतिद्वंदी पर विजय प्राप्त करना। जैसे जल्प में वादी और प्रतिवादी दोनों अपने अपने पक्ष का साधन और परपक्ष का खंडन करते हैं, पर वितंडा में केवल वादी ही अपने पक्ष का साध-, साधन का प्रयास करता है। प्रतिवादी वादी के पक्ष का खंडन करने में ही अपनी कृतार्थता मानकर अपने पक्ष की स्थापना तथा उसके साधन के प्रयास से विरत रहता है। ये समझ में आया कुछ? देखिए, जल्प में वे दोनों ही अपने पॉइंट को रख रहे हैं, उसको डिफेंड कर रहे हैं और सामने वाले को हरा रहे हैं। लेकिन वितंडा में व्यक्ति सामने वाले को केवल हरा रहा है, अपनी बात नहीं रख रहा। ये कभी हुआ आपको? उससे पूछो कि तुम करना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहते हो। ना, हम कुछ नहीं कहना चाहते, तुम गलत हो। सामने वाले को गलत प्रूव कर रहे हैं, अब वो सही बात क्या है वो नहीं बता रहे हैं। यह इंटरेस्टिंग है। तो यह भगवान सामने, और दूसरा वाला क्या है कि अपनी बात को सही रख रहा है और सामने वाले को हरा रहा है, तो उसका उद्देश्य है कि सामने वाले को हराए और अपनी बात को स्थापित कर दे। लेकिन वितंडा मतलब बस सामने वाले को किसी तरह से छल से कैसे करके बस हराओ, तुम गलत हो। मुझे इसलिए याद आ रहा है इस पे कि श्रीमन चैतन्य महाप्रभु को सार्वभौम भट्टाचार्य का जो धार किए तो वहां पे उनसे बातचीत होने लगी। तो सार्वभौम भट्टाचार्य सात दिन तक उनको वेदांत सूत्र पे पढ़ की शिक्षा दी और सात दिन तक महाप्रभु एकदम चुप, सुबह से शाम तक सुन रहे हैं। आप लोगों का ऐसा अच्छा अनुभव होगा ना, ऑडियो से कनेक्ट ही नहीं किए व्यक्ति सात दिन तक, और उनका भी इतना उत्साह कि बोले जा रहे हैं। जस्ट सो डिफिकल्ट ना, कोई हाँ कोई ना, कोई ये क्या, वो कोई एक्सप्रेशन नहीं दे रहे, चुप। दिस इज अमेजिंग. सात दिन तक आप कैसे पढ़ा सकते हैं? एक घंटा नहीं पढ़ा सकते। घर में आप किसी से बात करते जाइए, कुछ बोले ही नहीं, <laughs> बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा। तो कुछ नहीं, आप लोग भी इसे मान लीजिए ना बोल रहे हो तो हाँ मतलब कुछ तो नॉड करते हैं, कुछ रिएक्शन महाप्रभु ने दिया। और महाप्रभु का देखिए कितना बड़ा टॉलरेंस है कि वो माया बातें बोल रहे हैं और एक हफ्ते तक सहन कर रहे हैं, कुछ नहीं बोल रहे हैं। तो बाद में बोल रहे हैं कि भाई तुम बूझ रहे हो कि नहीं बूझ रहे हो, मैं ये नहीं बूझ रहा हूँ, <laughs> तुम समझ पा रहे हो कि नहीं समझ पा रहे हो, हम नहीं समझ पा रहे हैं, आप तो कुछ रिएक्शन ही नहीं दे रहे हैं। तो महाप्रभु बड़े प्रेम से कहते हैं, देखिए मैं तो आपकी, मैं तो मूर्ख हूँ, मैं तो केवल आपकी आज्ञा मान करके वेदांत सुन रहा हूँ। आपने कहा कि मैंने संन्यास लिया है तो मुझे सुनना चाहिए, तो मैं सुन रहा हूँ। और जहाँ तक वेदांत की बात है, उसके श्लोक तो सूर्य के समान है, लेकिन आपकी जो व्याख्या है वो बादल के समान है जो सूर्य को ढक रही है। और ये भाई ये सब सुन करके तो सार्वभौम भट्टाचार्य को बड़ा दुख लगा। उसके बाद इनकी बात शुरू होती है, उसके बाद शुरू होती है और सार्वभौम भट्टाचार्य जी हारने लगते हैं और उसके बाद वो वितंड करना शुरू कर देते हैं, जबरदस्ती किसी तरह से काटने का प्रयास कर रहे हैं, तो फिर महाप्रभु उनको उन्हीं के आर्ग्यूमेंट में खत्म कर देते हैं। वेरी इंटरेस्टिंग। एक भक्त अभी दिख रहे हैं, उनके घर में कोई बड़े व्यक्ति आए, बूढ़े, ज्ञानवान नहीं, <laughs> गरीब बूढ़े थे, बोले कि भगवान नहीं है। तो भाई, या कुछ लोग उनको बोले कि भाई हम ऐसे भगवान पे नहीं मानते जिसका पिता मर गया हो, तो चलो ये बता दो कौन से भगवान के मानते हो। <laughs> ठीक है, तुम भगवान राम को नहीं मानते हो भगवान, तो तुम कौन से भगवान को मानते हो? कम से कम ये तो स्वीकार करो कि तुम भगवान है। तुम भगवान राम को भगवान नहीं मानते तो किसी को तो मान रहे हो ना, किसको मान रहे हो, कारण क्या है और कैसे जानते हो? और तुमको खाली यही पता है भगवान श्री राम के पिताजी मरे, समझ रहे ना बात? तो अगर आप लोगों को कुछ ऐसे लोग मिल जाएं, अगर आपको मन कर ही रहा है बात करने का, तो आप उन लोगों को उन्हीं के आर्गुमेंट में हरा दीजिए, क्योंकि वो शास्त्र पर विश्वास नहीं करेंगे। और ये कभी-कभी जरूरी भी होता है, नहीं तो वह हम पर, हमारी श्रद्धा पर आघात करके चले जाते हैं। स्पेशली जब लोग अभक्त परिवार में रहते हैं, देन आपको लग रहा हाँ राम भगवान के तो पिताजी मर गए, वो भूल गए, वो भूल जाते हैं कि जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामिति सोर्जुन। ये वह भी भूल जाते हैं कि उनको नहीं पता रहता कि भगवान के परिकर भी भगवान की तरह ही आते हैं और उनका आविर्भाव तिरोभाव होता है, वह कोई कर्म के अधीन होकर के नहीं आते हैं। तो खैर हम बात कर रहे थे कि ऐसे लोग होते हैं जो इस प्रकार से वितंडा करते हैं, बहुत लोग घूमते रहते हैं, ठीक है।
जल्प, और यहाँ पढ़ा दिया मैंने, जैसे जल्प में वादी और प्रतिवादी दोनों अपने अप, अपने अपने पक्ष का साधन और परपक्ष का खंडन करते हैं, पर वितंडा में केवल वादी ही अपने पक्ष के साधन का प्रयास करता है। प्रतिवादी वादी के पक्ष का खंडन करने में भी अपनी कृतार्थता मानकर अपने पक्ष की स्थापना तथा उसके साधन के प्रयास से विरत रहता है। तो यानी कि अपने कोई बात नहीं समझाएगा, वही कृतार्थ होगा कि सामने वाले को हमने हरा दिया। इस पे उर्मिला माता जी बता रही थी कि एक बार कोई माता जी होंगे, उनसे बातचीत हो रही थी, तो समझे ही ना सामने वाली। तो फिर उर्मिला माता जी कहीं, तुम चाहती क्या हो ये बताओ। <laughs> तो कहें कि मैं ये चाहती हूँ कि आप ये कह दें कि मैं सही हूँ। तो कहते ठीक है। सच ब्लेट मतलब क्या कहते हैं, ब्लेटेंट, ब्लेटेंट बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ब्लंट उत्तर। उनको कुछ कंक्लूजन ड्रॉ नहीं करना चाहिए, खाली वो सुनना चाहती हैं कि, कि मतलब आप सही हैं, मतलब मैं सही हूँ सुनना चाहती हूँ। आप अगर रियली भक्ति अच्छे से करना चाहते हैं तो यह भी कर सकते हैं, इन द सेंस कि जब भाई अगर लोग बहुत झगड़ा करने के लिए हों और आप कुछ कर भी नहीं सकते उनका, हाँ आप बिल्कुल सही है, भगवान ने हाँ जी बिल्कुल सही है <laughs> ठीक है, और अपना जप कर लीजिए। इट वर्क्स इन मैनेजमेंट में ऐसा करना पड़ता है, हाँ जी आप बिल्कुल सही है, सही है। हाँ झगड़ा कर, वो मानना ही नहीं उसको, वो यही सुनना चाहता है कि वो सही है, हाँ जी हाँ जी आप सही है, ठीक। कह रहे हैं कि वितरण में कोई एक भी सिंपली आर्ग्यूमेंट करता है या दोनों लोग करते हैं? नहीं, आर्ग्यूमेंट दोनों लोग करते हैं समझिए, लेकिन जो वितंड कर रहा है वो व्यक्ति आर्ग्यूमेंट कर रहा है लेकिन अपनी बात को स्थापित नहीं करना चाहता, खाली सामने वाले को गलत बोलना चाहता है। अब एक भक्त कह रहे हैं कि ऐसी झूठी सहमति देना अपराध नहीं होगा। अच्छा ये बताइए कि अपराध कैसे होगा? अपराध का मतलब क्या होता है? अपराध मतलब किसी की सेवा में बाधा डालना। अब वो डिस्टर्ब ही करने के लिए आया है, उसको आपकी बात सुननी ही नहीं है। कभी आपको ऐसा अनुभव हुआ है कि आप किसी से बात कर रहे हैं, वो आपकी बात सुन ही नहीं रहा होता है? हमें कई बार अनुभव होता है कि हम लोग प्रश्न करते हैं, वो उत्तर नहीं सुनते, फिर अगले प्रश्न पे चले जाते हैं, जबकि पहले प्रश्न का उत्तर ही नहीं सुना। आप कभी बात करिए, ऐसे आध्यात्मिकता की बात ना भी करें, सामान्यतः भी लोगों से बात कीजिए, वो आपकी बात सुन ही नहीं रहा होता है। आप लोग ऐसा है कभी अनुभव, कन्वर्सेशन हो रहा है लेकिन वो आपकी बात नहीं सुन रहा है, वो खाली अपनी बात बोले जा रहा है। हाँ कुछ और बात करें, कुछ और। It's very difficult to relate to such people. ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि अगर हम वाकई कन्वर्सेशन करना चाहते हैं तो हमें सुनना भी पड़ेगा कि सामने वाला क्या बोल रहा है। वेरी इंटरेस्टिंग। रादर पता है एक ट्रिक बताऊं, कोई मतलब नास्तिक है तो उसे पहले बोल लेने दीजिए कि वो क्या बोलना चाहता है, और आप पकड़िए कि वो कहाँ गलती है, और आप देखना बुद्धि इतनी तेज हो जाएगी आपकी प्रचार करते समय, मालूम चल जाएगा कि वो कहाँ गलत बोल रहा है।
प्रभु जी हम, जैसे मैं, ये तो खैर नास्तिक की बात नहीं, प्रभु जी हम बिल्कुल प्रचार नहीं कर सकते हैं। क्यों चाह रहा हूँ? क्योंकि हम लोग बहुत पतित हैं, ये है वो। हमने कहा तो आप तो मुझे प्रीचिंग कर रहे हैं ना कि आप मुझे प्रचार नहीं, आप प्रचार नहीं कर सकते, तो प्रीचिंग तो आपने अच्छा कर दिया, मैं प्रीच हो गया। तो यानी कि प्रीचिंग करने की क्षमता आपके पास है कि आपने मुझे प्रीचिंग कर दिया कि हम लोग को प्रीचिंग नहीं करनी चाहिए। Quite interesting, quite good preaching है ना। किसी को बोल दीजिए कि प्रचार नहीं करो, भगवान के बारे में मत बताओ, तो वो आपको सौ बात बता देगा कि उसे भगवान के बारे में क्यों नहीं बताना चाहिए। और ऐसा नहीं कि वो किसी को किसी के बारे में बता नहीं रहा है कुछ, भगवान भगवान के बारे में नहीं बता रहा, और बता देगा आपको बहुत सारे पॉइंट। तो बताने की क्षमता तो है ना आपके पास। मैं कई बार ऐसे लोगों को बोला, उसके बाद भी लोग सुने नहीं मेरी बात, लेकिन पॉइंट तो बहुत सिंपल है। कुछ लोग पूछ रहे हैं, क्या पूछ रहे हैं? अगर कोई भगवान के बारे में गलत बोल रहा है और सुनना नहीं चाहते तो क्या उन्हें बोल सकते हैं कि आप सही हैं, ये तो अपराध जो हो जाएगा ना? हाँ, ये अपराध हो जाएगा। भगवान, देखिए समझने का प्रयास कीजिए, जैसे मुझे कोई व्यक्ति आकर बोले देखिए आपको टीकाएं पढ़नी चाहिए लेकिन पढ़ाना नहीं चाहिए, और एक भक्त आके बोले तो मैं उनसे झगड़ा करूं? जब मुझे करना वही है जो मैं करूंगा, तो सामने वाले से और भी श्रेष्ठ भक्त से झगड़ा करने की क्या जरूरत है? We have to learn. मैं डिवोशनल सर्कल्स की बात की बात कर रहा हूँ। डिवोशनल सर्कल्स में जो हमसे सुपीरियर हैं, अगर हम उनसे डिसएग्री भी करते हैं तो भी उनकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए। हाँ, अगर कोई कहे भगवान ही नहीं है तब तो फिर या तो सबसे अच्छा है कि उसे बात ही ना करें, हट जाए सामने से, और नहीं तो उसको चुप करा देना चाहिए। मैं खाली ये बोल रहा हूँ कि पहले आप देखिए कि क्या मतलब वो बोल रहा है, सुनिए, और फिर उसके आर्गुमेंट को आप डिफ्यूज़ कीजिए। ये अगर अगर करना चाहते हैं, वहाँ से हट जाना चाहते हैं तो वह भी ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। एक बात तो है कि अगर आप लोगों के वाद, जो फालतू की वो बातें करते हैं उनको चुप करा देंगे तो लोग आपसे फालतू बात नहीं करेंगे। At least they will know that you are a no nonsense nonsense person. ये नहीं कि कुछ भी बल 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 बोलना शुरू कर दिया और भगवान के बारे में कुछ बोल दिया, क्योंकि भगवान के बारे में हम कुछ गलत सुनते हैं तो वह तो अपराध निश्चित रूप से है। अब लेकिन कोई पिस्तौल लेके बोल रहा हो तो फिर चुप ही रहना चाहिए, <laughs> गोली मार देगा तो खतरनाक, ऐसी अवस्था में चुप ही रहना चाहिए। लेकिन ऐसा तो अवस्था नहीं आती है। बट अब मान लीजिए कोई कहे कि एकादशी क्यों कर रहे हो, जबरदस्ती आपको अन्न खिलाए या कुछ कराए, तो उस मामले में तो आपको फिर बोलना ही पड़ेगा। लेकिन हमें महाप्रभु का स्टाइल बड़ा अच्छा लगता है, बड़े प्रेम से डिफ्यूज करते हैं। <laughs> आपकी व्याख्या तो हमको बादल जैसी लग रही है, तो ये बड़ा हमको अच्छा लगा, <laughs> स्टाइल बहुत अच्छा लगा। ठीक है। प्रतिवादी वादी के पक्ष का खंडन नहीं पढ़ लिया हमने। इस प्रकार के प्रवाद जिसमें जीतने की इच्छा होती है, यह केवल तर्क करने की शक्ति का प्रदर्शन मात्र है और यह कोई फल की प्राप्ति नहीं कराता। तो ऐसे में भगवान नहीं होते।
जिस कथा में सत्य को जानने की इच्छा हो उसे वाद कहते हैं। वेरी नाइस। अब आप लोग देखिए, हम तो बहुत उससे उत्साहित हैं। मैं यहाँ पर आता हूँ, मैं अपना गुणगान नहीं कर रहा हूँ, मैं अपना एटीट्यूड बता रहा हूँ कि मेरे को ये इच्छा होती है कि इस श्लोक में लिखा क्या है, और आप लोग भी इसी इच्छा से आते हैं, इसीलिए अच्छा लगता है सुनने में। आपने देखा ही, नोटिस किया बात? ये नहीं है कि मैं अब आप लोगों का समय पूरा करने के लिए एक घंटा पूरा करना है तो इधर की बात उधर की बात और यहाँ की बात और वहाँ की बात, तो वाद से उधर विवाद, विवाद से इधर तर्क और ये वो, ऐसा नहीं है। क्या इस श्लोक में लिखा है? अगर आप वाकई श्रोता को संतुष्ट करना चाहते हैं, वाकई करना चाहते हैं, तो हमारा भी यही उद्देश्य होना चाहिए कि इस श्लोक में क्या है, प्रभुपाद जी अपने तात्पर्य में क्या कह रहे हैं। ये बात बहुत सिंपल लगती है, लेकिन अगर आप प्रवचन करने बैठेंगे तो आप देखेंगे ये सिंपल नहीं है। It's a vibhuti of Krishna. क्या विभूति होना आसान बात है? और आप विचार करें, विचार करें तो श्रोतागण प्राय इसी इच्छा से आते हैं, जब भक्ति की बात कर रहे हैं, कि इस श्लोक में क्या लिखा है। डू यू अग्री? किसी भी क्लास में जाते हैं तो यही उद्देश्य होता है ना कि इसमें क्या लिखा है बताएंगे। वैसे कभी-कभी श्रोता सोचते हैं कि कोई जोक सुनाएंगे, <laughs> ये भी होता है। परम पूज्य भक्ति विकास महाराज, भक्ति विज्ञान महाराज कह रहे थे, ये बड़े आश्चर्य की बात है कि अगर मैं जोक नहीं मारूं तो लोग कथा को बोरिंग मानेंगे, या कुछ लोग सुनते हैं कि सोचते हैं कि कुछ कहानी जरूर सुनाएंगे इत्यादि। तो अलग-अलग इच्छा हो सकती है, लेकिन वास्तविक रूप से आध्यात्मिक चर्चा का उद्देश्य क्या होना चाहिए कि इस श्लोक में या इस प्रसंग में सत्य क्या है, इसकी ठीक-ठीक समझावट क्या है। दिस इज वेरी नाइस, क्योंकि भगवान इस जिज्ञासा से प्रसन्न होते हैं। एक विचार कीजिए, हम दूसरे एक दूसरे को झगड़ा करते हुए बीत गए, तर्क वितर्क कर रहे हैं, रिजल्ट कुछ नहीं निकला ही निकला ही नहीं और ऐसे ही मर गए, तब वो हाँ, एक कथानी बताना भूल गया मैं। एक व्यक्ति दो बीच दोनों के बीच झगड़ा हो रहा था, किसके बीच में? कैंची श्रेष्ठ की तलवार श्रेष्ठ। <laughs> तो जो तलवार का पक्ष ले रहा था उसने कैंची वाले को उठा करके नदी में गिरा दिया। तो डूबते डूबते भी ऐसे ऐसे कर <laughs> कि वो कैंची श्रेष्ठ, कैंची श्रेष्ठ, नहीं माना और डूब गया। तो ऐसे तर्कों से क्या प्रयोजन होने वाला है? अच्छा, एक बात आप विचार कीजिएगा अपने जीवन का अनुभव, कभी ऐसा अनुभव हुआ कि व्यर्थ का तर्क हुआ और आपको कुछ नहीं मिला? आई मीन यू फील कि हमने, आई विल यूज, जस्ट अपने मेरे मुंह से शब्द छीन लिया, you feel absolutely drained out. <laughs> याद आ रही है एक बात, एक भक्त घर में गए, माता जी तो बहुत अच्छे से भक्ति कर रही हैं, तो बता रही थी कि हमारे पति तीन घंटा ध्यान करते हैं। <laughs> हमने पूछा क्या ध्यान करते हैं, तो कहते हैं दस मिनट हनुमान जी पे, दस मिनट शिव जी पे, दस मिनट <laughs> विष्णु भगवान। तो ध्यान तो एक पे, एक पे किया जाता है, ये क्या है? माता जी कह रही थी वो iskcon की निंदा करते हैं। हमने कहा अच्छा, तो मैं जाके पूछा चलिए आप हमसे निंदा कीजिए, iskcon में दोष क्या है? तो एकदम से घबरा के कहते हैं नहीं नहीं कुछ कुछ दोष नहीं है। हमने कहा तो फिर और वो फिर कुछ भी बोल रहे थे। तब मैं फिर सोचा कि इस काइंड ऑफ कंफ्यूज्ड, फिर मैं आगे बात कंटिन्यू नहीं किया। मैं कहा ठीक है छोड़ देते हैं बात। लाइक दिस वेरी डिफिकल्ट। आप अपनी चेतना में देखेंगे कि नाम जब करेंगे ना तो you will feel very sorted. समझते हैं इसका मतलब? सुल, सु, सारे कंफ्यूजन सुलझ जाते हैं कि व्यक्ति बोलना क्या चाहता है। <laughs> Not beating around the bush. आप देखिए 10-15 मिनट की बात भी हो, काम की बात होती तो अच्छा लगता है। और वो आजकल यूट्यूब पे आप देखते होंगे अपना वो वीडियो का लेंथ बढ़ने, आखिरी तक देखिएगा, आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि शुरुआत में तो मैं कचरा बोल रहा हूँ <laughs> काम की बात शुरुआत में नहीं बोल रहा हूँ, इसलिए आखिरी तक देखिएगा। और यही होता है कि नहीं होता है? <laughs> इतना बोरिंग होता है कि just they extend too much, ऐसे टाइम नहीं रहता है। <laughs> तो ये नहीं करना चाहिए। हमको बहुत अच्छा लग रहा है ये पॉइंट कि भाई सत्य को जानने का अच्छा तत्व निर्णय के फलत्व के कारण उसकी जो उत्कृष्टता है, इस कारण से वाद मेरी विभूति है। बहुत अच्छा एक्सप्लेनेशन है। क्यों वाद को भगवान अपनी विभूति कह रहे हैं? तत्व का निर्णय फल रूप में आएगा। उस, उस, उस डिस्कशन का ये गुण है कि तत्व निर्णीत हो जाएगा। जैसे एक श्लोक आपने सुना है ना, एतावन निर्विद, अरे वाह, आप तो एकदम कैच कर रहे श्लोक में। एतान, एतावन निर्विद्यमानानाम इच्छताम कुतो भयम योगिनाम नृप निर्णीतम हरिर्नामानुकीर्तनम। इससे पहले श्लोक में हम सोचें, आप ये बताइए कि शुकदेव गोस्वामी को परीक्षित महाराज ने प्रश्न क्या किया था? क्या जो सर्वथा म्रियमाण है उसके लिए क्या सुनना चाहिए, क्या बोलना चाहिए, क्या स्मरण करना चाहिए, कौन पूजनीय है और क्या करना चाहिए? अब आप ये स्वीकार करते हैं कि ये सत्य की जिज्ञासा है? ठीक ठीक बताइए, अग्रीड? और ऐसा ही प्रश्न अगर आपको याद हो, प्रथम स्कंद के प्रथम अध्याय में किया गया है कि सभी ब्रूही सारे शास्त्रों का वह सार बताइए जिससे ये आत्मा सुप्रसिद्ध थी, जिससे आत्मा प्रसन्न हो जाए। तो उसका उत्तर क्या दे रहे हैं? सवै पुंसाम परो धर्मो यतो भक्ति रधोक्षजे अहेतु की अप्रतिहता ये ना ये आत्मा सुप्रसिद्धति। तो आप बिल्कुल स्पष्ट देखिए, प्रश्न एकदम क्लियर है। शौनक आदि ऋषि ये सत्य जानना चाहते हैं कि शास्त्र का वह सार बताइए जिससे जीव सुखी हो जाए, और उसका उत्तर भी बिल्कुल एकदम सही तरह से, सटीक तरह से दे रहे हैं कि भगवान की शुद्ध भक्ति प्राप्त करके जीव सुखी हो जाएगा। तो ऐसी बातों को जब व्यक्ति सुनता है तो वहां पे भगवान उपस्थित होते हैं। जहां झगड़ा होता है या तर्क वितर्क हो रहा है, भगवान कहते हैं वहां तो मैं होता ही नहीं। हाँ, बोल रहे हैं ना, वादः प्रवदता हम हम। इसीलिए bhagavad gita और भागवतम जैसे ग्रंथों को पढ़ना चाहिए। ये जैसे कि आप लोग 10.88 में पढ़ेंगे तो वहां भी एक प्रश्न किया गया कि भाई शिव जी तो घर भी नहीं बांधते हैं और उनके उपासकों के बड़े महल हो जाते हैं, और भगवान लक्ष्मीपति हैं और भक्त लोग मतलब बहुत पैसे वाले नहीं होते, ऐसा क्या कारण है? सत्य जानने की इच्छा।
तो वहां बताया गया कि भगवान गुणों के परे हैं और शिव जी इन गुणों के स्वामी हैं, भौतिक पदार्थ के स्वामी, तमोगुण के स्वामी स्पेशली, और ये सारी वस्तुएं तमोगुण से प्रकट होती हैं, तामसिक अहंकार से प्रकट होती हैं कि नहीं, जितनी भौतिक वस्तुएं। तो जो व्यक्ति शिव जी की उपासना करेगा उसको ये सारी भौतिक वस्तुएं प्राप्त होती जाती हैं, लेकिन भगवान के भक्तों को भगवान क्रमशः इस जगत से विरक्त करते जाते हैं। सत्य हुआ कि नहीं? तो जानने वाले की भी ऐसी जिज्ञासा और भागवतम ऐसी जिज्ञासाओं से भरी पड़ी है। अच्छा ये बताइए शुकदेव गोस्वामी जी कि लोगों का पाप से निर्हरण कैसे होगा, पाप से कैसे बचेंगे? तो पहले बोले प्रायश्चित, उसे काट दिए, ना ना ये सत्य नहीं है। फिर बोले ज्ञान, तो उसको भी काट दिए, वह भी नहीं चलेगा। तो फिर भक्ति के बारे में बताइए। It's very nice. इसीलिए shrimad bhagavatam bhagavad gita बहुत संतुष्ट करने वाली है, क्योंकि वहां भगवान उपस्थित हैं। ठीक है, समझा दिया मैंने। नेक्स्ट, ये हमको बहुत अच्छा टॉपिक लग रहा था। ये ये ना हमारे लिए बेस्ट टेक अवे है कि भाई हमें दिन भर में यथासंभव सत्य को जानने के प्रयास करना चाहिए और सत्य समझाने का प्रयास करना चाहिए। नोट दिया गया है ये, ये नोट भी श्रीधर स्वामी की टीका से ही है, उन्होंने और इसको क्लियर किया है। दो वीत राग पुरुषों का, वीत मतलब चला गया और राग मतलब आसक्ति, तो जिनकी आसक्ति चली गई है। अच्छा, आसक्ति किस बात में? मैं सही हूं, ये स्थापित करने की बात चली गई, ये स्थापित करने की आसक्ति चली गई है उन दो पुरुषों का, यानी कि शिष्य और आचार्य का, यानी कि शिष्य और टीचर है उसका, अथवा अन्य दो व्यक्तियों का परस्पर वाद तत्व के निर्णय रूप फल को प्रकट करने वाला है, अतः वह श्रेष्ठ होने के कारण मेरी विभूति है, ये भाव है। देखिए, समझने का प्रयास कीजिए। कई बार हम अपने सुपीरियर से बात कर रहे होते हैं और हम भगवान के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, और कभी-कभी हम अपने मित्रों से बात करते हैं आध्यात्मिकता में और अपन डिस्कशन करते हैं, यार इस श्लोक का क्या मतलब है, इसमें इसका क्या मतलब है। तो दोनों ही लोग यही कहेंगे कि भाई हमारी ये अंडरस्टैंडिंग है, और कभी-कभी हम चर्चा करते हैं तो उत्तर स्पष्ट हो जाता है। मैं समझा पा रहा हूं इस बात को? और कभी-कभी हम सुपीरियर से पूछते हैं तो वहां भी हम, हम सत्य जानना चाहते हैं, लेकिन अगर हृदय में यह इच्छा है कि हम टेस्ट कर रहे हैं तो फिर वो ठीक नहीं है। बिल्कुल अच्छा है, बहुत अच्छी बात है एकदम। अब देखिए ये बात अच्छी लग रही है, क्यों अच्छी लग रही है? क्योंकि क्लियर समझ में आ रहा है कि वाद का मतलब क्या है। या तो हम सुपीरियर से पूछ रहे हैं या फिर आपस में भी डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन उद्देश्य अपने को स्थापित करना नहीं है, सत्य को स्थापित करना है। बड़े इंटरेस्टिंग वे में कहा जाए, कहा, कहा गया है, we should not read shastra to prove that we are true, we should study shastra to know what is truth. हमको शास्त्र इसलिए नहीं पढ़ने चाहिए ताकि हम स्थापित करते कि हम सत्य बोल रहे हैं, मैं, मैं सही हूं। अपितु शास्त्र इसलिए पढ़ने चाहिए ताकि हम ये जान सकें कि सही क्या है, है ना तात्पर्य।
ऐसा लोग कर सकते हैं क्योंकि bhagavad gita को पढ़ने के, पढ़ाने के बाद भी लोग यही स्थापित कर सकते हैं कि भगवान निराकार है। भाई देखिए, अब युग युग में भगवान क्यों आएंगे, है ना? भगवान तो नहीं आएंगे, यदि भी वो कह रहे हैं, लेकिन ये भाई साहब कह रहे हैं कि नहीं आ सकते। आप और मैं आते हैं युग युग में धर्म की संस्थापना करने के लिए, तो भगवान तो बेटा ऐसा नहीं कह रहे हैं। तुमको तो धर्म का मतलब भी नहीं पता है, तुम स्थापना क्या करोगे? तो इस तरह की बातें लोग गीता का आश्रय लेकर के वो अपनी बात रखना चाहते हैं। तात्पर्य, सृष्टियों में सर्वप्रथम समस्त भौतिक तत्वों की सृष्टि की जाती है। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, यह दृश्य जगत महाविष्णु, गर्भोदकशायी विष्णु तथा क्षीरोदकशायी विष्णु द्वारा उत्पन्न और संचालित है। बाद में इसका संहार शिवजी द्वारा किया जाता है। ब्रह्मा गौण सृष्टा है, सेकेंडरी क्रिएटर है। सृजन, पालन तथा संहार करने वाले सारे अधिकारी परमेश्वर के भौतिक गुणों के अवतार हैं। अतः वे ही समस्त सृष्टि के आदि, मध्य तथा अंत हैं। <clears throat> उच्च विद्या के लिए ज्ञान के अनेक ग्रंथ हैं, यथा चारों वेद, उनके छह वेदांग, वेदांत सूत्र, तर्क ग्रंथ, धर्म ग्रंथ, पुराण। इस प्रकार कुल चौदह प्रकार के ग्रंथ हैं। इनमें से अध्यात्म विद्या संबंधी ग्रंथ विशेष रूप से वेदांत सूत्र कृष्ण का स्वरूप है और उसी की टीका shrimad bhagavatam. तर्क शास्त्रीय में विभिन्न प्रकार के तर्क होते रहते हैं। प्रमाण द्वारा तर्क की पुष्टि जिससे विपक्ष का भी समर्थन हो, जल्प कहलाता है। प्रतिद्वंदी को हराने का प्रयास मात्र वितंडा है, किंतु वास्तविक निर्णय वाद कहलाता है। स्पष्ट है, व्याख्या कर दी गई। यह निर्णयात्मक सत्य कृष्ण का स्वरूप है। So stop here. Any questions? No. Shrimad Bhagavad Gita की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंदे।